नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में इम्पोर्टेंट One word substitution देखेंगे जो कि स्टडी से संबंधित हैं। Study related one word substitution देखेंगे और इस वीडियो में ट्वेंटी लिए हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है, सबसे पहला नंबर है the study of nervous system is called, तो इसको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं न्यूरोलॉजी। मतलब कि नर्वस सिस्टम के अध्ययन को कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है न्यूरोलॉजी। सेकंड नंबर देखते हैं, the study of women disorder is called, मतलब कि स्त्री रोग के अध्ययन को कहा जाता है, तो स्त्री रोग के अध्ययन को कहा जाता है गायनाकोलॉजी, गायनाकोलॉजी। अगला नंबर देखते हैं, तीन number, the study of clouds is called, तो इसको क्या कहते हैं? बादलों के अध्ययन को कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है नेफोलॉजी, इसको कहा जाता है नेफोलॉजी। अगला देखते हैं four number, the study of the study of muscles is called, मतलब मांसपेशियों के अध्ययन को कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है मायोलॉजी, इसको कहते हैं मायोलॉजी। अगला देखते हैं five number, the study of urinary system is called, तो इसको कहते हैं यूरोलॉजी, इसको कहते हैं यूरोलॉजी। अगला देखते हैं six number, the study of bones joint is called, तो इसको कहते हैं हड्डियों के जोड़ के अध्ययन को कहा जाता है, तो इसको कहते हैं आर्थ्रियोलॉजी, इसको कहते हैं आर्थ्रियोलॉजी। अगला देखते हैं seven number, the study of glands is called, तो इसको कहते हैं इंडोक्रिनोलॉजी, इंडोक्रिनोलॉजी मतलब कि जो हमारी ग्लैंड्स होती हैं उसके अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो इसको कहते हैं इंडोक्रिनोलॉजी। अगला है द स्टडी, जो एट नंबर है, the study of skull is called, मतलब खोपड़ी के अध्ययन को कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है क्रेनियोलॉजी, क्रेनियोलॉजी, इसको कहते हैं क्रेनियोलॉजी। अगला है nine number, the study of climate is called, मतलब जलवायु के अध्ययन को कहा जाता है, तो क्लाइमेटोलॉजी, इसको कहते हैं क्लाइमेटोलॉजी। अगला है ten number, the study of age is called, तो इसको कहते हैं गेरेंटोलॉजी, इसको कहते हैं गेरेंटोलॉजी, मतलब उम्र के अध्ययन को कहा जाता है गेरेंटोलॉजी। अगला देखते हैं eleven number, the study of teaching is called, मतलब पढ़ाने के अध्ययन को कहा जाता है, तो इसको कहते हैं पेडागोगी, पेडागोगी इसको कहते हैं, ठीक है, पढ़ाने के अध्ययन को। अगला है twelve number, the study of, sorry twelve number देखते हैं, The study of animal disease is called, मतलब जो जानवरों में बीमारियों के अध्ययन को कहा जाता है तो इसको कहते हैं जूपैथोलॉजी, जूपैथोलॉजी। अगला देखते हैं thirteen number, the study of books is called, मतलब किताबों के अध्ययन को कहा जाता है तो बिब्लियोलॉजी, इसको कहते हैं बिब्लियोलॉजी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगला जो है fourteen number, the study of animal behaviour is called, तो इसको कहते हैं इथोलॉजी, इसको कहते हैं इथोलॉजी, मतलब जो जानवरों के बिहेवियर के अध्ययन को कहा जाता है इथोलॉजी। अगला देखते हैं fifteen number, the study of ghost is called, मतलब भूतों के अध्ययन को कहा जाता है स्पेक्ट्रोलॉजी, स्पेक्ट्रोलॉजी भूतों के अध्ययन को कहा जाता है, आत्माओं के अध्ययन को कहा जाता है स्पेक्ट्रोलॉजी। अगला जो है sixteen number, the study of the study of soft parts of body is called, मतलब कि जो बॉडी के नर्म पार्ट होते हैं उनके अध्ययन को कहा जाता है तो इसको कहते हैं सार्कोलॉजी, सार्कोलॉजी। अगला जो है seventeen number, the study of the study of eyes is called, तो इसको कहते हैं ऑप्थल्मोलॉजी, ऑप्थल्मोलॉजी। अगला जो है eighteen number, the study of kidney is called, मतलब किडनी के अध्ययन को कहा जाता है तो इसको कहते हैं नेफ्रोलॉजी, इसको कहते हैं नेफ्रोलॉजी। अगला है nineteen number, the study of virus is called, मतलब वायरस के अध्ययन को कहा जाता है वायरोलॉजी, वायरोलॉजी। अगला जो है twenty number, the study of blood is called, मतलब खून के अध्ययन को कहा जाता है इसको कहते हैं हीमेटोलॉजी, हीमेटोलॉजी। आप इसको देख लीजिए, हीमेटोलॉजी। अगला जो है ये आप लोगों के लिए है twenty one number, the study of earthquakes is called, तो इसको क्या कहते हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।